Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं यूएई और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे, इस समय जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है वो ये है कि हम अनस्किल्ड कैटेगरी में आते हैं, हम पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, तो क्या इस समय हमें जॉब मिलेगी ही नहीं? हम विज़िट वीज़ा ले चुके हैं तो क्या हमें आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? सारी चीज़ें इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगी। आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों, एक कंट्री चलती है स्किल्ड अनस्किल्ड दोनों कैटेगरी के लेबर्स को लेकर। कहीं भी सिर्फ स्किल्ड कैटेगरीज के लोग अनस्किल्ड कैटेगरी का काम नहीं कर सकते हैं, जैसा कि अनस्किल्ड कैटेगरीज के लोग स्किल्ड कैटेगरीज का काम नहीं कर सकते हैं। सबके काम अलग अलग होते हैं और एक कंट्री तभी चलती है जब दोनों कैटेगरीज के लोग उनके पास होते हैं। तो क्या ऐसे में अनस्किल्ड कैटेगरीज के लोग अब यूएई नहीं आ सकते? बिल्कुल आ सकते हैं, लेकिन अब आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि कहाँ पर आपको जॉब मिल सकती है। दो जोन से आपको पता है, सिर्फ अनस्किल्ड कैटेगरीज की मैं बात कर रही हूँ। जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि मैं आपको टेक्निक बताऊंगी, इसका सॉल्यूशन बताऊंगी कि अनस्किल्ड कैटेगरीज के लोग भी कैसे यूएई में जॉब हासिल कर सकते हैं। दो जोन्स होते हैं, आपको पता है, एक मेनलैंड होता है, एक फ्री जोन होता है। ठीक है, मेनलैंड का वर्क वीज़ा जो है वो मोहरे से इशू की जाती है, जबकि फ्री जोन का जो वीज़ा होता है वो अलग तरीके से तीन इनके डिपार्टमेंट्स होते हैं, वहाँ से आपको वीज़ा मिलता है यूएई इमिग्रेशन से। ठीक है, उसमें कोई लेबर कार्ड्स वगैरह नहीं होते हैं, डायरेक्ट आपको वीज़ा लग के आता है। तो जो अनस्किल्ड कैटेगरी का वीज़ा है, अगर आप मेन लैंड में जॉब लेना चाहते हैं तो बहुत रेयर ऐसी कंपनीज हैं जिनके पास आपके नेशनलिटी का कोटा खाली होगा तभी आपको मिलेगा। ठीक है, तो आप लोग जो आप लोगों को जो ट्राई करना है वो फ्री जोन में ट्राई करना है। फ्री जोन में आपको पता है बहुत सारे वेयर हाउसेज होते हैं, ठीक है, रेस्टोरेंट्स होते हैं, क्लीनिंग के जॉब्स होते हैं, कुकिंग के जॉब्स होते हैं वहाँ पर। इसके अलावा भी ड्राइविंग के जॉब्स भी वहाँ पर होते हैं। तो अगर आपके पास यूएई का पुराना या गल्फ़ का पुराना एक्सपीरियंस है तो बहुत अच्छा काम करेगा। अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। लेकिन फ्री जोन एक ऐसी जगह है, अगर आप जाएंगे फ्री जोन में तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पे अनस्किल्ड कैटेगरीज के वर्क काफ़ी ज़्यादा आपको मिलेंगे। स्किल्ड से भी ज़्यादा वहाँ पे अनस्किल्ड लोगों की ज़रूरत होती है।
ठीक है, जो क्लीनर का जॉब करते हैं, पैकिंग का जॉब करते हैं, लोडिंग अनलोडिंग का जॉब करते हैं, ये सारे जो जॉब्स होते हैं ये अनस्किल्ड कैटेगरीज के लोग करते हैं। और फ्री जोन में ये सब काम बहुत ज़्यादा होते भी हैं क्योंकि वेयर हाउसेस जितने भी हैं वो फ्री जोन में ही हैं मैक्सिमम जो है। तो ऐसे आप लोग फ्री जोन में जाके वहाँ का वीज़ा आप लोग हासिल कर सकते हैं, या आप लोगों के पास पहले से ही अगर आज़ाद वीज़ा है तो आप लोग वहाँ पर जाके काम कर सकते हैं। यहाँ पर मैं बताऊँगी कि फ्री जोन में जब आप काम करने के लिए जाते हैं, अनस्किल्ड कैटेगरीज के लोग जाते हैं, तो यहाँ पे स्कैम्स बहुत ज़्यादा हैं। तो आपको अपना आँख नाक कान सब खुला रखना है ताकि आप जान सके कि आपके साथ क्या हो रहा है। ठीक है, बहुत ज़्यादा स्कैम्स है यहाँ पर इस जोन में। पैसे किसी को भी नहीं देना है क्योंकि आप मेहनत करेंगे, मेहनत की कमाई आपको मिलेगी। पैसे किसी को नहीं देना है आपको। आप जाइए, जॉब सर्च कीजिए वहाँ पे, अगर उनको ज़रूरत है आपकी वो लोग रखेंगे आपको। आप जितना काम करते हैं, जितने घंटे काम करते हैं, ओवर टाइम करते हैं, सारे के सारे पैसे आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। इस तरीके से आप लोग कंफर्म जॉब यूएई के अंदर ले सकते हैं, अनस्किल्ड कैटेगरीज में भी आके, चाहे किसी भी नेशनलिटी के आप लोग हों। तो गाइज आई होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.